क्वेश्चन 11 देखिए क्या दे रखा है। If P A by B is equal to P A complement by B, यानी कि जो P A by B है वो हमारे पास इक्वल है P A complement by B के। तो वो कह रहा है कि then which of the following statement is true, जो चारों ऑप्शंस हैं उनमें से क्या ट्रू होगा। आप समझो, कंडीशनल प्रोबेबिलिटी के फॉर्मूला से हम लिख सकते हैं ये किसके इक्वल होता है, ये होता है P A intersection B upon नीचे क्या है पी बी है। इसको हम लिख सकते हैं P A complement intersection B और यहाँ पर भी नीचे पी बी है, क्योंकि पी बी एक वैल्यू मिलेगी तो इसे आप कैंसिल भी कर सकते हैं। यहाँ पे आ गया P A intersection B is equal to P A complement intersection B. अब यहाँ इसको सॉल्व करना पड़ेगा। आप समझो, मैं एक वेन डायग्राम आपके सामने बनाता हूँ। ये वेन डायग्राम है, यहाँ पर ये इसमें ए सेट है और ये बी सेट है। This is A, this is B. ये जो कॉमन वाला पोर्शन है ये क्या है आपका, this is A intersection B. और इस ए इंटरसेक्शन बी को यदि हम यहाँ लीव कर दें तो यहाँ पर ये वाला जो हिस्सा है ये क्या है आपका, ये है ए कॉम्प्लीमेंट इंटरसेक्शन बी, ये क्या है बी कॉम्प्लीमेंट इंटरसेक्शन ए। तो यहाँ पर ए कॉम्प्लीमेंट इंटरसेक्शन बी को हम लिख सकते हैं, ये कैसे निकाल सकते हैं हम, ये निकाल सकते हैं, अ, यहाँ पर बी माइनस, या फिर हम कहें P of A intersection B हम कैसे निकाल सकते हैं, बी की प्रोबेबिलिटी में से हम माइनस कर दें क्या आपका, हम यहाँ पर ये इंटरसेक्शन माइनस कर दें, so P of A intersection B minus कर दें, पूरे में से, पूरे में से हमने ये माइनस कर दिया तो ए इंटरसेक्शन बी ही तो बचा हमारे पास, तो यहाँ पर ये आ गया। तो इसके जगह आप यहाँ ये रख लीजिए, P of A intersection B is equal to P B minus P A intersection B. ये माइनस का इधर आके प्लस का बन जाएगा, twice of P A intersection B is equal to P B. इसको इधर ले आएंगे, P of A intersection B is equal to half of P B, तो ये हाफ ऑफ पी बी के इक्वल होगा। एंड आप ये मैच कर लेंगे कि कौन सा ऑप्शन इससे मैच हो रहा है, that is सी आपका यहाँ पर मैच हो रहा है।